दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल the Real Report में। इस चैनल पर दी जाने वाले सभी जानकारी बिल्कुल संपूर्ण, सटीक और कारगर होती है। सवाल नंबर एक, साइड आप क्या है और क्यों होता है? सवाल नंबर तो क्या thyroid की बीमारी का इलाज संभव है? सवाल नंबर तीन, thyroid को जड़ से खत्म कैसे कर सकते हैं? सवाल नंबर चार, thyroid में किस तरह का भोजन करना चाहिए? सवाल नंबर पाँच, साइड होगी गठन क्यों लगते हैं? सवाल नंबर चार, thyroid रोग कितने दिनों में ठीक हो जाता है? सवाल नंबर सात, अगस्त व्यवस्था में thyroid होने पर क्या होता है? सवाल नंबर टाइगर के शुरुआती संकेत क्या होता है? सवाल नंबर नब्बे क्या है और कैसे होता? सवाल नंबर दस, साइड अट्ठाईस कितने रुपए में होता है? सवाल नंबर ग्यारह, नॉर्मल साइज कितना होता है? सवाल नंबर एक, साइड आप क्या है और क्यों होता है? ये thyroid एक तितली के आकार की ग्रंथि है, जोगन में श्वास नली के सामने मौजूद होती है। टाइगर शरीर की एक ऐसे ग्रंथि होती है जिसके बढ़ने से शरीर में तमाम प्रकार की समस्या उत्पन्न हो जाते हैं। यह ग्रंथि मनुष्य द्वारा किए गए भोजन को ऊर्जा में बदलने का कार्य भी करती है, यानी thyroid ग्रंथि शरीर के मेटाबॉलिज्म को नियंत्रित करती है। डॉक्टर्स के अनुसार thyroid ग्रंथि हृदय, मांसपेशियों, हड्डियों में प्ले स्टोर को भी प्रभावित करती हैं। भोजन में आयोडीन की कमी से thyroid ग्रंथि बढ़ जाती है। इसके अलावा दवा के रिएक्शन से भी इसमें वृद्धि हो जाती है। प्रेगनेंसी के दौरान महिलाओं में thyroid ग्रंथि में वृद्धि हो जाती है, क्योंकि इस दौरान महिला के शरीर में तेजी से परिवर्तन होता है। साथ ही मासिक धर्म भी thyroid का कारण है। अगर आप बार बार एक्सरे, अल्ट्रासाउंड आदि करवाता है तो इससे भी thyroid ग्रंथि प्रजाति है। अनुवांशिक लक्षण भी thyroid के लिए जिम्मेदार एंड अगर व्यक्ति लगातार तनाव में रहता है तो उसे इस बीमारी का खतरा अधिक रहता है। सवाल नंबर दोगे, thyroid की बीमारी का इलाज संभव है? दशक किसी भी बीमारी की तरह thyroid का इलाज भी संभव है। thyroid का इलाज दबाव, सर्जरी आदित्य किया जा सकता है। thyroid के किसी भी बीमारी का संदेह होने पर तुरंत डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। सवाल नंबर तीन, साइड बीमारी के शुरुआती संकेत किया होते हैं? दरअसल मांसपेशियों में और शरीर के जोड़ों में अक्षत दंग रह सकता है। Thank you दादा लगाने के बाद भी दस फिर लौट कर आ सकता है। फाइबर जाए तो प्रदेश में सूजन हो सकते हैं। ऐसे में तुरंत डॉक्टर को दिखाना चाहिए। हाइपोथायराइडिज्म में त्वचा में रूखापन आ सकता है। बालों का तेजी से झड़ना, बहू के बालों का झड़ना जैसे समस्या हो सकते हैं। कब्ज की समस्या बद से बदतर हो सकते हैं। महिलाओं को पीरियड्स के दौरान पेट में दर्द रह सकता है। अनियमित वे की समस्या भी हो सकती है। तेजी से वजन बढ़ सकता है। शरीर में कोलेस्ट्रॉल का स्तर भी बढ़ सकता है या बहुत कम हो सकता है। बिना मेहनत के ही बेहद थकान महसूस हो सकती है। कई लोगों को ब्रांड की समस्या भी हो सकती है।
सवाल नंबर चार, thyroid होने पर thank you लगती है। दशक जब साइड पर यह thyroid hormone का उत्पादन नहीं कर पाता तो शरीर की प्रक्रिया धीमी हो जाती है। हाइपोथायराइड होने पर व्यक्ति को ठंड लगने के अलावा थकान, डिप्रेशन, बालों का झड़ना, कब्ज, पेट में परेशानी जैसी कई समस्याओं का सामना करना पड़ता है। सवाल नंबर पाँच, स्थानीय कितने दिनों में ठीक हो जाता है? दशरथ thyroid का इलाज सही तरीके से करवाने से मरीज को महीनों में ही इससे जल्दी छुटकारा मिल सकता है। thyroid का उपचार रोगी की स्थिति पर भी निर्भर करता है, क्योंकि कुछ लोगों को प्रतिदिन दवा लेने की सलाह दी जाती है। कुछ लोगों को साइड से उबरने में मदद करने के लिए अन्य परीक्षणों के आधार पर उनका इलाज किया जाता है। सवाल नंबर छह, गर्भावस्था में thyroid होने पर क्या होता है? दशक व्यवस्था में thyroid की समस्या होने के साथ कई जोखिम भी आता है। thyroid ग्रंथि के समान यह हार्मोन के कारण बच्चे के मानसिक और शारीरिक विकास में समस्या उत्पन्न होते हैं। इसके अलावा समय से पहले बच्चे के जन्म हो सकता है या मां का बार-बार गर्भपात हो सकता है। इस प्रकार thyroid परीक्षण आमतौर पर गर्भाधान से पहले और गर्भावस्था के दौरान भी किए जाते हैं। यदि किसी को गर्भावस्था के दौरान thyroid रोग का पता चलता है तो यह आमतौर पर बहुत बड़ी समस्या नहीं होती है। कई दवाएं हैं जो गर्भ अपने के दौरान उपयोग के लिए सुरक्षित हैं। यदि अधिक विकसित उपचार की आवश्यकता होती है तो प्रसव तक केवल स्वार्थ सिद्ध दवाएं दी जाती हैं, जिसके बाद माइक्रोसर्जरी आर्थर रेडियोथेरेपी के द्वारा ले जाया जा सकता है। सवाल नंबर साइड पर घरेलू इलाज क्या होता है? दरअसल आयुर्वेद के अनुसार मुलेठी का सेवन करें। मुलेठी में पाया जाने वाला एक प्रमुख घटक कैंसर सेल्स को बढ़ने से रोकता है। दो चम्मच तुलसी के रस में आधा चम्मच एलोवेरा जूस मिलाकर सेवन करें, इससे साइड ठीक होता है। हरी धनिया को पीसकर एक गिलास पानी में घोलकर पिए, इससे साइड होगी से आराम मिलता है। प्रतिदिन दूध में हल्दी पकाकर पीने से भी thyroid का उपचार होता है। न खाली पेट लौकी का जूस पीने से साइड में उत्तम काम करता है। सवाल नंबर आठ, नॉर्मल साइज कितना होता है? तब व्यास को में इसका सामान्य स्तर शून्य दशमलव चार से पाँच मिली इंटरनेशनल यूनिट्स प्रति लीटर होता है। यदि फ़ोन में टीएसएच का स्तर और है तो अंडरएक्टिव thyroid हो सकता है। सवाल नंबर नौ, thyroid का टेस्ट कितने रुपए में होता है? दशरथ परीक्षण की लागत आमतौर पर टी एस एच, टी तीन और टी चार पैरामीटर शामिल है। ये तीन सौ से लेकर पाँच सौ रुपये तक होता है, लेकिन यह कुछ स्थानों पर इससे कम या अधिक भी हो सकता है। सवाल नंबर दस, thyroid में किस तरह का भोजन करना चाहिए? दशरथ thyroid के मरीजों को आयोडीन युक्त भोजन करना चाहिए। आयोडीन thyroid ग्रंथि के दुष्प्रभाव को कम कर। मछली में ज़्यादा मात्रा में आयोडीन पाया जाता है। वैसे तो सभी मसलों में आयोडीन पाया जाता, लेकिन समुद्री मछलियों में ज़्यादा मात्रा में आयोडीन होता है। डेयरी प्रोडक्ट जैसे दूध और दही में पर्याप्त मात्रा में विटामिन, मिनरल्स, कैल्शियम और अन्य पोषक तत्व पाया जाता है।
दही खाने से शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। मुलेठी में ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो thyroid ग्रंथि को संतुलित करने में मदद करता है और थकान को मिटा है। सोया मिल्क प्रोकिया सोयाबीन में ऐसा रसायन पाए जाते हैं जो हार्मोन को सुचारू रूप से कम करने में मदद करता है, लेकिन इसके साथ साथ आपको आयोडीन की मात्रा को भी नियंत्रित रखना होगा। सवाल नंबर ग्यारह, thyroid cancer क्या है और कैसे होता है? दशहरा कैंसर का सही कारण ज्ञात नहीं है, लेकिन बढ़े हुए thyroid ग्रंथि से कैंसर का खतरा बढ़ सकता है। फाइनल गंदी हृदय गति वजन और हार्मोन्स को नियंत्रण करने में मदद करती है। thyroid cancer तब होता है जब कोशिकाएं उत्परिवर्तन से गुजरती हैं। ये सामान्य कोशिकाएं ट्यूमर बनाने लगते हैं और सामान्य कोशिका आसपास के ऊतकों पर आक्रमण कर सकती है। यहीं से यह शरीर के अन्य हिस्सों में फैल नहीं लगता है। ट्यूमर में पाई जाने वाली कोशिकाओं के आधार पर thyroid cancer को वर्गीकृत किया जा सकता है। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आपके मन में कोई भी सवाल हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लेकर हम कोशिश करेंगे आपको जवाब देने की। धन्यवाद।